नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M. S. SSC NOTES में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग शिक्षण कौशल, bal vikash तथा जीवन कौशल के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको अगली वीडियो का भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। उसके लिए आप बेल आइकॉन को भी दबा दीजिएगा साथ में, ठीक है। और अगर अभी तक आपने हमें टेलीग्राम या फेसबुक पर ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ पे जाके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो शुरू किया जाए आज का सेशन। और जितने क्वेश्चन आप सही करेंगे, इसमें पंद्रह क्वेश्चन लगभग हमने लिया हुआ है, तो आप जितने क्वेश्चन के उत्तर सही देंगे तो आप हमें कमेंट में बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन के उत्तर दिए हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है कि अधिगमांतरण कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर आप लोग दीजिए, सोचिए अपने मन में अगर पता है तो, नहीं तो इसका उत्तर क्या होगा दोस्तों, तो इसका उत्तर है तीन, ठीक है। पहला क्या है, विधेयात्मक अंतरण, दूसरा है निषेधात्मक और तीसरा है शून्य, ठीक है। तो ये तीन अंतरण होते हैं अधिगम के, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, ये तीनों आपके सामने हैं। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है। तो अगला प्रश्न है हमारा कि लोक शिक्षण शास्त्र का क्या अर्थ है। लोक शिक्षण शास्त्र, तो लोक शिक्षण शास्त्र का क्या अर्थ है दोस्तों, तो वे है लोक शिक्षण शास्त्र का अर्थ है कि शिक्षण के सिद्धांतों और व्यवहार की वह समझ जो समाज में सामान्य रूप से पाई जाती है, ठीक है। तो समझ रहे होंगे आप लोग कि लोक शिक्षण शास्त्र का क्या अर्थ होता है। तो लोक शिक्षण शास्त्र का अर्थ होता है कि शिक्षण के सिद्धांत और व्यवहार, जो शिक्षण का सिद्धांत और जो व्यवहार है उसकी जो समझ है जो समाज में सामान्य रूप से पाई जाती है उसी को क्या बोलेंगे, लोक शिक्षण शास्त्र। जो लोगों के, के में फैली हुई है वो चीज़ है, ठीक है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, भारत में जूनियर रेड क्रॉस कब स्थापित हुआ? तो भारत में जूनियर रेड क्रॉस कब स्थापित हुआ, यह प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर देने का प्रयास करें। तो कब स्थापित हुआ दोस्तों, तो ये हुआ था 1970 में, ठीक है। कब हुआ था, 1970 में। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा कि शिक्षा भावी जीवन की तैयारी मात्र नहीं बल्कि जीवन यापन की प्रक्रिया है, ठीक है। तो यह कथन किसने कहा था? शिक्षा भावी जीवन की तैयारी नहीं मात्र और बल्कि ये क्या है, जीवन यापन की भी ये क्या है, एक प्रक्रिया है। तो यह कथन किसने कहा था दोस्तों, तो यह कथन कहा था जॉन डीवी ने, ठीक है। किसने कहा था, जॉन डीवी ने कहा था। आगे देखें अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि भारत में आधुनिक शिक्षा का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक शिक्षा का जनक तो वो है लॉर्ड कर्जन, ठीक है। आधुनिक शिक्षा, देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी हो सकता है क्योंकि लॉर्ड कर्जन को भी बोला जाता है, लॉर्ड मैकॉले भी हैं और मौलाना अबुल कलाम को भी कहा जाता है, ठीक है। तो वैसे तो कर्जन और मैकॉले ज़्यादातर मैकॉले ही हैं, तो आप लॉर्ड मैकॉले का आंसर ज़्यादा प्रीफर कर सकते हैं, ठीक है। और लॉर्ड कर्जन भी थे, ठीक है। तो ये मेन रीजन था कि जो मैकॉले थे वे अंग्रेजी के लिए माने गए थे, ठीक है। उन्होंने अंग्रेजी यहाँ पे स्टार्ट की थी, तो यहाँ पे तो इस क्वेश्चन को आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला प्रश्न हमारा कि निर्देशन विधि के जनक कौन थे? देखिए निर्देशन विधि के जनक कौन थे? तो बताइए दोस्तों, निर्देशन विधि के जनक कौन थे? तो वे थे हर्बर्ट, ठीक है। कौन थे? हर्बर्ट थे। कौन थे? निर्देशन विधि के जनक थे, ठीक है। आगे देखें अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि मध्यमार्गी दर्शन किसे कहा जाता है? तो मध्यमार्गी दर्शन, तो बताइए दोस्तों मध्यमार्गी दर्शन किसे कहा जाता है? तो वे कहा जाता है प्रयोजनवाद को, ठीक है। किसको कहा जाता है? प्रयोजनवाद को क्या कहा जाता है? मध्यमार्गी दर्शन। आगे देखिए अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न हमारा कि बहुआयामी सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? मतलब किन्होंने बहुआयामी सिद्धांत दिया था? तो सोचिए इसके बारे में। तो वो दिया था गार्डनर ने, ठीक है। गार्डनर ने क्या किया था? बहुआयामी सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। आगे देखिए अगला प्रश्न कि भाषा के चार आधारभूत कौशलों का नाम बताइए। मीन्स भाषा के चार आधारभूत कौशल कौन कौन से हैं, उनके नाम बताइए। तो वे हैं पहला सुनना, दूसरा बोलना, पढ़ना और लिखना, ठीक है। ये भाषा के चार आधारभूत कौशल हैं, ठीक है। आगे चलें तो देखिए अगला प्रश्न है कि शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा है? तो शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा है, इसके बारे में बताइए। तो उसको कहा है वैलेंटाइन ने, ठीक है। किसने कहा था? ये कहा था वैलेंटाइन ने कहा था, ठीक है। क्या कहा था कि शैशवावस्था जो है वह सीखने की आदर्श काल है, ठीक है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, शिक्षा मनोविज्ञान की आधारशिला कब रखी गई? तो बताइए दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान की आधारशिला जो है वह कब रखी गई? तो वो रखी गई थी अठारह सौ नवासी में, ठीक है, यानी 1889 में। ओके, आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि व्यवहारवाद के प्रतिपादक कौन थे दोस्तों? तो जो व्यवहारवाद के प्रतिपादक थे उनका नाम था वॉटसन, ठीक है। जो वॉटसन थे वे व्यवहारवाद के प्रतिपादक थे। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला प्रश्न है कि गेस्टाल्ट संप्रदाय का प्रतिपादन कब हुआ? जो गेस्टाल्ट संप्रदाय था उनका जो प्रतिपादन था वे कब हुआ? तो वे हुआ था 1912 में। कब हुआ था? 1912 में हुआ था, ठीक है। आगे देखें तो अगला प्रश्न है कि चिंपैंजी पर प्रयोग किस मनोवैज्ञानिक ने किया? तो कौन से वो मनोवैज्ञानिक थे जो चिंपैंजी पर प्रयोग किए थे? तो वे थे, उनका नाम था कोहलर, ठीक है। कोहलर ने चिंपैंजी पर यूज किया था, प्रयोग किया था अपना, ठीक है। आगे देखें तो अगला प्रश्न है कि संज्ञानवादी पद्धति के जनक कौन थे? तो संज्ञानवादी पद्धति दोस्तों इसके जनक कौन थे? तो इसके जनक थे हमारे कौन? जीन पियाजे और ब्रूनर, ठीक है। कौन थे दोस्तों? तो वे थे जीन पियाजे व ब्रूनर। कौन थे? संज्ञानवादी पद्धति के जनक थे, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पंद्रह क्वेश्चंस। तो उम्मीद है कि आप बहुत ध्यान से मन लगा के सारे क्वेश्चंस देखे होंगे। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें नीचे कमेंट कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि अगली वीडियो भी आपको आसानी से मिल जाए, और बेल आइकन को दबा देंगे जिससे आपको नोटिफिकेशन भी उसका मिल जाएगा। और साथ ही साथ अब आप हमें टेलीग्राम और फेसबुक पर भी ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और इस वीडियो को आप हमारे अपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे या जो भी आपका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है आप वहाँ पे शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को बता सकते हैं, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।